नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके साथ आँखों की रोशनी बढ़ाने और जिनको चश्मा लग गया है ना, चश्मे का नंबर ना बढ़े, आपकी आँख हमेशा हेल्दी रहे। अब एक उम्र के बाद में चश्मा लगता है तो ठीक है, चलो ऐसा मान लेते हैं, लेकिन जब छोटे छोटे बच्चों को चश्मा लगता है ना दोस्तों, तो बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है। और ज़्यादा तकलीफ तो तब होती है कि चश्मा तो लग जाता है थोड़े से नंबर से, लेकिन वो नंबर बढ़ता ही जाता है, रुकने का नाम नहीं लेता है, तो वो बड़ा कष्टदायक होता है सभी के लिए। आप ये नुस्खा बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बनाकर दे सकते हो जिनकी आंखें कमज़ोर हैं। तो इससे लेने से क्या होगा दोस्तों कि जितनी आंखें कमज़ोर हो चुकी हैं, चश्मा लग चुका है, लेकिन उसके आगे उनका नंबर जो है ना बढ़े, इसके लिए नुस्खा आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और अगर किसी बच्चे को माइनर से नंबर से चश्मा लगा है ना, तो वो भी हट जाएगा अगर आप कुछ टाइम के लिए इस तरह के नुस्खे आजमा लेते हैं। तो यहाँ पे आप सामग्री देख रहे हैं, इसके लिए हमने क्या-क्या ली है। ये ऐसा नुस्खा है, आप इसे एक बार बनाकर रख सकते हो या फिर आप इसे रोजाना बनाना पसंद करते हैं तो आप इसे थोड़ा-थोड़ा रोजाना भी बनाकर ले सकते हो। मैंने पहले नुस्खे शेयर किए हुए हैं जिसमें मैंने एक साथ बनाकर बताया हुआ है, आप एक बार बनाकर रख लें और फिर रोजाना इस्तेमाल करें। आज मैं आपको जो नुस्खा बताऊंगी उसको आप रोजाना ताज़ा कैसे बनाकर ले सकते हो, तो वो नुस्खा आपके साथ शेयर करूंगी। उसके लिए हमने यहाँ पे ली है सौंफ। दोस्तों सौंफ आपको पता ही है बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है आपकी आंखों के लिए, स्किन के लिए, और जिनकी आंखें कमज़ोर है ना उनको ये लेनी चाहिए। बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी के लिए फ़ायदेमंद है। इसके साथ साथ हमने यहाँ पे इलायची ले ली है। हरी इलायची जो होती है ना, इसके भी दोस्तों अनगिनत फायदे होते हैं अगर आप रोज़ाना इस तरीके से नुस्खे में इसका इस्तेमाल करते हैं तो। Ayurveda में भी इसका बहुत ज़्यादा महत्व है दोस्तों। और ऐसा माना जाता है इलायची जो होती है ना, ये आपके बॉडी के तापमान को संतुलित रखने के लिए बहुत ही ज़्यादा सहायक होती है और इसे रोज़ाना लेने से आपकी आंखों को ठंडक मिलती है और आंखों की जो रोशनी होती है ना वो तेज होती है। और साथ ही साथ जिनकी आंखें सूख जाती हैं, ड्राई हो जाती हैं, उनके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। तो आपको जो है ना रोज़ाना दो इलायची का इस्तेमाल करना है। दो इलायची काफ़ी है इस नुस्खे में। इस्तेमाल करने के लिए आपको क्या करना है, इलायची को तोड़कर उसके दाने निकाल लेने हैं और आप चाहें तो दानों को भी हल्का सा कूट कर फिर इस्तेमाल करना। अगर आप ये नुस्खा बच्चों को दे रहे हैं तो एक इलायची का इस्तेमाल करें उसके दाने निकाल कर, और अगर आप बड़ों को दे रहे हैं तो दो इलायची तक का आप दे सकते हो, लेकिन आपको दाने निकाल कर कूट कर फिर इलायची का इस्तेमाल कर लेना है। इसके बाद में अगली चीज़ आपको जो मैं दिखा रही हूँ दोस्तों, वो है हमारे पास यहाँ पे सफ़ेद गोल मिर्च। आंखों के लिए इसे रामबाण माना गया है। सफ़ेद गोल मिर्च के अंदर विटामिन सी और विटामिन ई दोस्तों दोनों ही भरपूर मात्रा में मौजूद होते हैं, जो आपकी आंखों की समस्या को ठीक करने के साथ साथ और भी आपके शरीर में बहुत सारे फ़ायदे करती हैं। जिन लोगों को हमेशा ही आँखों में दिक्कत रहती है, कभी-कभी क्या होता है चश्मे का नंबर घटता या बढ़ता रहता है, या फिर आँखें सूख जाती हैं, मोतियाबिंद जैसी शिकायतें रहती हैं, तो उनको जो है ना सफ़ेद गोल मिर्च का इस्तेमाल हमेशा करना चाहिए। और अगर आप नुस्खा बनाकर बच्चों को दे रहे हैं तो भी आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। मात्रा आगे मैं आपको बता दूंगी बच्चों को किस तरीके से कितनी मात्रा में दें आप और बड़ों को कितनी मात्रा में दें, तो आप इसका इस्तेमाल सभी के लिए कर सकते हो, जिससे कि बच्चों को दे रहे हैं तो आगे चल के उनको किसी भी तरह की समस्या ना आ पाए आंखों में और नंबर जो है उनका एक जगह पे ही रहे। दोस्तों चश्मा कई बार बच्चों को कम उम्र में लग जाता है, लग तो जाता है लेकिन बाद में नंबर बढ़ता ही रहता है और आंखें बहुत कमज़ोर हो जाती हैं, तो ऐसी दिक्कत ना आए और बड़ों के लिए भी ये हर तरह से फ़ायदेमंद है सफ़ेद गोल मिर्च, और इसका इस्तेमाल आप कर सकते हो आसानी से इस नुस्खे में अभी गर्मियों के मौसम में भी। इसी के साथ अगली चीज़ हमारे पास है यहाँ पे दोस्तों बादाम। बादाम को आप किस तरीके से लेंगे वो आगे मैं आपको बताऊंगी, और बादाम इस नुस्खे में लेना ज़रूरी क्यों है वो सारी चीज़ें आपको बताऊंगी। आंखें जिनकी कमज़ोर होती हैं, चश्मा चढ़ जाता है ना, तो कई बार चश्मा जो है ना आपके सर दर्द का भी कारण बन जाता है। दोस्तों आपने सुना होगा कि हमारे सर में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, क्यों होता है? क्योंकि हमारी आंखें कमज़ोर हो गई हैं। तो अगर ऐसी समस्या होती है ना तो उसमें बहुत ज़्यादा फायदा देता है बादाम। बादाम जो है आपके दिमाग को तेज़ करने के साथ साथ आपकी आंखों के लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। आपको इस नुस्खे में बादाम का ज़रूर इस्तेमाल करना है। आजकल की जो ख़राब लाइफस्टाइल है ना दोस्तों, उसके कारण आजकल कम उम्र में छोटे-छोटे बच्चों को भी मोटे लेंस वाला चश्मा चढ़ जाता है दोस्तों, और धीरे-धीरे करके नंबर और ज़्यादा बढ़ता रहता है, उन्हें धुंधला दिखाई देने लगता है, सिर दर्द की समस्या बन जाती है और कई बार तो जी मिचलाकर चक्कर भी आने लगते हैं अगर बच्चे ज़्यादा पढ़ाई करते हैं या फिर टीवी देखते हैं, मोबाइल देखते हैं, तो ये समस्या सारी आंखों की कमजोरी के कारण आती है। तो आप ये नुस्खा जो है ना बनाकर दे सकते हो, जैसे मैं बता रही हूँ, आप देखना खुद आपके सामने इसके रिजल्ट होंगे। थोड़े से समय में बच्चों को अच्छा महसूस होगा दोस्तों। अगर बच्चों की आंख कमज़ोर हो गई है तो बड़े भी इसे ले सकते हैं, सभी के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। तो उसके लिए आपको बादाम की मात्रा कितनी लेनी है, एक जन के लिए आपको इस नुस्खे में सिर्फ पाँच बादाम का इस्तेमाल करना है। अगर आपको पिशोरी बादाम मिल जाते हैं तो आप वो ले लें, नहीं तो नॉर्मल जो आपके घर में आप बादाम लाते हैं वो ले सकते हो। लेकिन अगर नुस्खे के लिए खरीद कर ला रहे हैं और आप अफोर्ड कर सकते हैं तो आप पिसोरी बादाम लेकर आना दोस्तों, वो सबसे बढ़िया रहते हैं आँखों के लिए। तो यहाँ पे आपको जैसे मैंने बता दिया, आप पांच बादाम बच्चों को भी दे सकते हो। अगर ज़्यादा छोटे बच्चे हैं, तीन साल से और दस साल तक के बच्चे हैं तो आप तीन चार बादाम भी दे सकते हो। दस साल के ऊपर के बच्चे हैं तो आप पांच बादाम दे सकते हो। बड़ों के लिए और 10 साल के ऊपर के बच्चों के लिए पाँच बादाम काफ़ी है। अब इस नुस्खे को किस तरीके से तैयार करना है, एक तो आप जो है ना इन सारी चीज़ों को पीस कर बादाम को उसमें भिगोने की ज़रूरत नहीं है और इसका पाउडर बनाकर रख लें। और इसमें आपको जो है जो सिट्टा मिश्री आती है वो डाल सकते हो, खड़ी मिश्री वो मिला सकते हो मीठे के तौर पे। लेकिन अगर आप रोज़ाना थोड़ा-थोड़ा बनाकर ताज़ा बनाकर ले सकते हैं इसे बिना पाउडर बनाकर रखे हुए, तो आप इस तरीके से लेना जैसे यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ। जो हमने ये सफ़ेद गोल मिर्च ली है ना, बच्चों को दे रहे हैं आप तो उसमें आपको दो मिर्च डाल लेनी है, बड़ों को दे रहे हैं तो दो से पाँच मिर्च तक आप डाल सकते हो। इसके साथ एक चम्मच आपको सौंफ का इस्तेमाल करना है और दो चम्मच जो हमने शुरू में ये सफ़ेद कलर का आप कटोरी में देख रहे हो, ये है नारियल का बुरादा। दोस्तों आप पूरा नारियल लेकर उसे ग्रेट करके ले सकते हो और साथ में आपको अगर पूरा नारियल नहीं लेना है तो आप डेसिकेटेड नारियल लाकर रख ले, उसका इस्तेमाल कर सकते हो। इन सारी चीज़ों को आपको एक गिलास दूध में डालकर दो इलायची, दो जैसे मिर्च बताया मैंने, पांच बादाम बताया, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच या दो चम्मच नारियल का बुरादा, उनको एक गिलास दूध में डालकर आप पका लें और फिर उस दूध को आप रखा रहने दें दस पंद्रह मिनट। उसके बाद में इन सारी चीज़ों को आपको चबा चबा कर खाना है और ऊपर से दूध पी लेना है। बच्चों को दे रहे हैं तो सारी चीज़ों को पीस कर भी आप दूध में ऐड कर सकते हो। इस तरीके से बनाना इस नुस्खे को, आप देखेंगे सौ परसेंट आपको फायदा होगा आंखों की नज़रों में। दोस्तों कंटिन्यू आप इसे कम से कम छः महीने आजमाना, तभी आपको पूरा पूरा फायदा नजर आएगा। ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।